मैं doctor Karamveer Singh, associate professor political science, BSR government arts college Alwar. प्यारे बच्चों, आज हम ऑनलाइन कक्षा में कल जो अध्ययन किया था सर्वोच्च न्यायालय की शक्तियाँ एवं क्षेत्राधिकार, उन शक्तियों के आगे बढ़ाते हुए चर्चा करेंगे। कल अपन ने जो शक्तियाँ या क्षेत्राधिकार का चर्चा की थी, प्रारंभिक क्षेत्राधिकार, अपीलीय क्षेत्राधिकार, अपीलीय क्षेत्राधिकार में संवैधानिक मामले, दीवानी मामले, फौजदारी मामले, विशेष अपील, इन सब का अध्ययन कर चुके हैं। आज नंबर तीन सलाहकारी क्षेत्राधिकार यानी कि एडवाइजरी, इसके बारे में चर्चा करेंगे कि संविधान के अनुच्छेद 143 में राष्ट्रपति को किसी भी सार्वजनिक महत्व के कानूनी प्रश्न पर सर्वोच्च न्यायालय से सलाह लेने का अधिकार है। सर्वोच्च न्यायालय को सलाह देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। राष्ट्रपति के लिए भी आवश्यक नहीं है कि वह सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिए गए परामर्श के अनुसार कार्य करे। ऐसे कई मौके आए हैं जब राष्ट्रपति को सर्वोच्च न्यायालय से सलाह लेने की आवश्यकता पड़ी। जैसे अपन उदाहरण के रूप में बताएँ कि उन्नीस में उत्तर प्रदेश विधानमंडल के मध्य जो विवाद उत्पन्न हो गया था उस पर, उसके बाद 1974 में राष्ट्रपति के चुनाव पर, 1978 में विशेष अदालत विधेयक पर और उन्नीस सौ तिरानवे में बाबरी मस्जिद विवाद पर सर्वोच्च न्यायालय से राष्ट्रपति द्वारा परामर्श मांगा गया था। बाबरी मस्जिद विवाद पर सर्वोच्च न्यायालय ने परामर्श देने से मना कर दिया था क्योंकि उसके अनुसार इस मुद्दे का कानून या संविधान की व्याख्या से कोई संबंध नहीं था। अन्य कई मामलों में भी राष्ट्रपति ने सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श लिए जाने के प्रावधान का प्रयोग किया। नेक्स्ट जो क्षेत्राधिकार है, मौलिक अधिकारों का संरक्षक। संविधान द्वारा दिए गए नागरिकों को मौलिक अधिकार न्याय योग्य हैं, आप सभी को पता है। अनुच्छेद बत्तीस एक में नागरिकों के मूल अधिकारों के संरक्षण के लिए सर्वोच्च न्यायालय कई प्रकार के लेख या आदेश जारी कर सकता है, जैसे बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, अधिकार प्रथा तथा उत्प्रेषण लेख।
नेक्स्ट एक क्षेत्राधिकार आता है कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड, यानी कि अभिलेख न्यायालय। सर्वोच्च न्यायालय फैसले और आदेश अभिलेख को सुरक्षित रखने का भी स्थान देते हैं। अनुच्छेद एक सौ उनतीस के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय के अभिलेख दृष्टांत के रूप में प्रस्तुत किए जा सकेंगे, जिसकी प्रमाणिकता पर संदेह नहीं किया जा सकता। सर्वोच्च न्यायालय के आदेश और निर्णयों की अवहेलना यदि किसी अधीनस्थ न्यायालय या व्यक्ति द्वारा की जाती है तो न्यायालय की अवमानना के अभियोग में दंड दिया जा सकता है। नेक्स्ट एक आता है अन्य कार्य, अदर्स फंक्शंस। उसमें अपन बता सकते हैं कि सर्वोच्च न्यायालय कुछ अन्य दायित्व का भी निर्वहन करता है, जैसे राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों के स्थान एक साथ रिक्त होने की स्थिति में उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश भारत के कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है। उसकी अनुपस्थिति में वरिष्ठ न्यायाधीश यह दायित्व निभाता है। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश जांच आयोग के रूप में भी कार्य करते हैं। आवश्यकता इस बात की है कि जांच आयोग सदस्य समस्या को टालने के लिए नहीं बिठाए जाने चाहिए, क्योंकि यह न्यायाधीशों की क्षमता, योग्यता और प्रतिभा के दुरुपयोग है। जांच आयोग के प्रतिवेदनों पर गंभीर कदम उठाने की भी आवश्यकता है। ये अदर्स फंक्शंस में आते हैं। नेक्स्ट जो है न्यायालय की अवमानना के लिए दंड देना, ठीक है, तो इसमें अपन बता सकते हैं कि यदि कोई व्यक्ति सर्वोच्च न्यायालय के निर्णयों की उपेक्षा करता है या अवमानना करता है तो न्यायालय को उसे दंड देने का अधिकार है। उदाहरण के रूप में मैं आपको बताऊं कि 24 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को उत्तर प्रदेश के तत्कालीन मुख्यमंत्री श्री कल्याण सिंह को बाबरी मस्जिद के ढहने के प्रश्न पर एक दिन की कैद और 2000 रुपये जुर्माने की सज़ा दी गई। इसी प्रकार दूसरा उदाहरण ये बता सकते हैं कि उन्नीस सौ पचानवे में बेंगलोर में आवास एवं नगर विकास विभाग के प्रधान सचिव जे वासुदेव को न्यायालय द्वारा दिए गए आदेशों को तुरंत लागू न करने कारण एक महीने का कारावास की सजा सुनाई गई। तो ये अपने सर्वोच्च न्यायालय के कुछ विशेषाधिकार, उनकी शक्तियाँ हैं जिनके बारे में अभी अपन ने चर्चा करी। धन्यवाद।